Hi guys, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं हम अपने पर्सनल जो Computer है उसमें अपना डाटा कैसे मैनेज करते हैं, हमें कौन सी ड्राइव में अपना डाटा रखना चाहिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें सबसे पहले मेरी वीडियो देखने के लिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Desktop पर जितना भी डाटा रहता है ये हम देखेंगे आज, इसका जो एक्चुअल जो लोकेशन है वो कहाँ पे है। तो हम this PC को ओपन करेंगे। This PC में देखेंगे लेफ़्ट में जो डाउनलोड, Desktop और डॉक्यूमेंट है, इसमें जो भी डाटा है वो आपका कहाँ रहता है। हम अभी सी ड्राइव ओपन करेंगे। सी ड्राइव ओपन करने के बाद में यूजर्स में जाएंगे। यूजर्स में देखेंगे दोस्तों अभी हमारे यहाँ पे दो अकाउंट है। अपने Computer में आप देख लेंगे कौन सा ओपन है। अभी देखिए मेरे में है Rakshit gyan अकाउंट अभी ओपन है, तो हम Rakshit gyan को ओपन करेंगे। यहाँ पे ओपन करने के बाद में देखेंगे ये Desktop है। दोस्तों अभी इन फ्यूचर कभी भी आपकी विंडो करप्ट होती है या दोबारा डालनी पड़ेगी तो आपका जो ये सी ड्राइव है इसको फॉर्मेट मारना पड़ता है, उसके बाद ही विंडो दूसरी डलती है इसमें। तो हमें यही बात का ध्यान रखना है कि सी ड्राइव में कम से कम डाटा रखना हमें, जो आगे हमें परेशानी ना हो। बाई चांस हमारा डाटा डिलीट भी हो सकता है, तो इसलिए हमें ध्यान रखना है कि सी ड्राइव में यानी Desktop पे हमें डाटा कम से कम रखना है। दोस्तों आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसे आप Desktop पे डाटा भी रख सकते हैं और आपका विंडो करप्ट होने के बाद में भी आपका डाटा डिलीट नहीं होगा। अभी हम अपने किसी भी ड्राइव को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में दोस्तों यहाँ बनाएंगे हम अपना एक नया फोल्डर। फोल्डर बनाने के बाद में हम नाम दे देंगे Desktop डाटा। अभी इस फोल्डर में हमें राइट क्लिक करके सेंड टू में जाना है। यहाँ में हम देखेंगे Desktop क्रिएट शॉर्टकट, इस पर क्लिक कर देंगे। अभी इसको मिनिमाइज करके देखेंगे, यहाँ पे उस फोल्डर का शॉर्टकट आ चुका है। अभी हमारे पास Desktop पे जितना डाटा रहेगा इसको सिलेक्ट करने के बाद में राइट क्लिक करके इसको करेंगे हम कट। इस फोल्डर को ओपन करने के बाद में यहाँ पे कर देंगे हम इसको पेस्ट। दोस्तों अभी Desktop का जो भी डाटा है आ चुका है हमारी जे ड्राइव में। यहाँ पे ये डाटा एकदम सेफ है। तो गाइज आप समझ चुके होंगे कि सी ड्राइव में हमें डाटा नहीं रखना है क्योंकि ये विंडोज़ ड्राइव होती है। इसके अलावा हम कहीं भी रख सकते हैं, शॉर्टकट हम कहीं भी बना सकते हैं। आपने देख लिया होगा कि शॉर्टकट कैसे बनाते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.